हेलो एवरीवन, मैं एम बी सिंह आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल MERI CLASS में स्वागत करता हूं। कल अंबेडकर जी का जन्मदिवस था, उस पर आज हम लोग अंबेडकर का जीवन परिचय देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अंबेडकर जी के जीवन परिचय के विषय में। इनका वास्तविक नाम भीमराव रामजी अंबेडकर था। उपनाम बाबा साहेब बोधिसत्व। बौद्ध धर्म अपना लेने के कारण इन्हें बोधिसत्व, भीम और भीवा नाम से भी जाना गया। व्यवसाय भारतीय विधिवेत्ता, अर्थशास्त्री, राजनीतिज्ञ, शिक्षाविद, समाज सुधारक और भारत के प्रथम कानून मंत्री रहे। इनका प्रमुख कार्य अछूतों यानी दलितों के खिलाफ सामाजिक भेदभाव अभियान चलाना रहा। इन्होंने भारतीय संविधान तथा राष्ट्र निर्माण में अहम भूमिका निभाई थी। ये भारत के प्रथम कानून मंत्री भी रहे। इनके कुछ प्रसिद्ध विचार हैं। बुद्धि का विकास मानव अस्तित्व का अंतिम लक्ष्य होना चाहिए। शिक्षित बनो, संगठित रहो और संघर्ष करो। शिक्षा शेरनी का दूध है, इसे जो पिएगा वह शेर की तरह जरूर दहाड़ेगा। ये प्रसिद्ध उक्ति है इनकी। इतिहास बताता है कि जहाँ नैतिकता और अर्थशास्त्र के बीच संघर्ष होता है, वहाँ सदैव अर्थशास्त्र की जीत होती है। किसी भी कौम का विकास उस कौम की महिलाओं के विकास से होता है। ये उक्ति बहुत चर्चित उक्ति रही इनकी। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। व्यक्तिगत जीवन की बात करें तो इनका जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को हुआ था। मृत्यु पैंसठ वर्ष की उम्र में हुई थी। मृत्यु की डेट 6 दिसंबर 1956 है। इनकी पुण्यतिथि है, इसे महापरिनिर्वाण भी कहा जाता है। जन्म स्थान मध्य भारत प्रांत अर्थात मध्य प्रदेश में सैन्य छावनी महू में हुआ था। मृत्यु स्थल दिल्ली, भारत। मृत्यु का कारण मधुमेह की बीमारी रही। समाधि स्थल को चैत्य भूमि के नाम से जाना जाता है और यह स्थल मुंबई में स्थित है। इसका एक सीन है। इनकी राशि मेष थी। राष्ट्रीयता भारतीय रही। सैन्य छावनी महू इनका गृहनगर रहा। शिक्षा की बात करते हैं, इनका स्कूलिंग जो हुआ सतारा स्कूल महाराष्ट्र। महाविद्यालय की बात करें तो बॉम्बे विश्वविद्यालय, कोलंबिया विश्वविद्यालय New York, London school of economics Grayson London, Brunel विश्वविद्यालय, ओस्मानिया विश्वविद्यालय हैदराबाद भारत, ये प्रमुख इनके विश्वविद्यालय रहे। चलिए शैक्षिक योग्यता के विषय में बात करें तो ये भारत के सबसे शिक्षित और संविधान सभा में शामिल सभी सदस्यों में सबसे शिक्षित व्यक्ति रहे। उस समय ये भारत के सबसे शिक्षित व्यक्ति माने जाते थे। बॉम्बे विश्वविद्यालय से इन्होंने स्नातक किया। समाजशास्त्र, राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र, मानव विज्ञान में इन्होंने परास्नातक किया। कोलंबिया विश्वविद्यालय न्यूयॉर्क से इन्होंने पीएचडी की डिग्री ली। लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से इन्होंने एमएससी किया। लंदन से बैरिस्टर की डिग्री ली। लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से इन्होंने डीएससी किया।
कोलंबिया विश्वविद्यालय न्यूयॉर्क से एलएलडी किया। ओस्मानिया विश्वविद्यालय हैदराबाद से, भारत से इन्होंने डीलिट की उपाधि ली थी। तो इतनी डिग्रियाँ शायद ही किसी के पास अभी भी होंगी। तो ये भारत के सबसे शिक्षित व्यक्ति भी थे और संविधान सभा में भी सबसे शिक्षित व्यक्ति थे। ये भारत के पहले कानून मंत्री भी रहे। चलिए शैक्षिक योग्यता के बाद इनके पारिवारिक जीवन की बात करते हैं। इनके पिताजी का नाम रामजी सकपाल था, जो कि ब्रिटिश सेना में सूबेदार थे। इनकी माता का नाम भीमाबाई सकपाल था। यही कारण था कि पहली बार इनको, पहली बार किसी अनुसूचित जाति के व्यक्ति को शिक्षा में एडमिशन मिल गया था, क्योंकि इनके पिताजी ब्रिटिश सेना में सैनिक थे। इनका धर्म जो था हिंदू, बाद में इन्होंने अपना धर्म परिवर्तन करके बौद्ध धर्म अपना लिया। ये अनुसूचित जाति महार से आते थे। यही कारण था उस समय अनुसूचित जाति या निम्न जातियों को पढ़ने की अनुमति नहीं थी। ये एकमात्र ऐसे बालक थे जो अपने विद्यालय में अकेले अनुसूचित जाति से कहा जाता है इनकी आत्मकथा में कि ये बाहर इनको स्कूल में कॉल कमरे में नहीं दिया जाता था बैठने के लिए, बाहर वह बैठ कर ये पढ़ाई करते थे। इनकी आत्मकथा में लिखा है, इनको पानी को लेकर भी बड़ी समस्या थी। नो प्यून नो वाटर, ये उक्ति है इनकी। अर्थात यदि चपरासी नहीं होगा तो इन्हें पानी भी नहीं मिलता था। चलिए शौक की बात करें तो इन्हें पुस्तकें पढ़ना, संगीत सुनना और यात्रा करना पसंद था। इनके प्रसिद्ध व्यक्ति में देखा जाए तो गौतम बुद्ध, हरिश्चंद्र, कबीरदास जी को ये पसंद करते थे। वैवाहिक स्थिति की बात किया जाए तो पंद्रह वर्ष की उम्र में ही इनकी शादी हो गई थी रमाबाई अंबेडकर से। फिर इनकी डेथ हो गई 1935 में। दूसरा विवाह इन्होंने डॉक्टर सविता अंबेडकर से किया था 1948 में। चलिए, इनके बेटे का नाम यशवंत राव अंबेडकर था। एक ही बेटा था, कोई पुत्री नहीं थी इनके पास। अब कुछ जानकारी देखते हैं। भीमराव अंबेडकर का जन्म मध्य भारत के मध्य प्रदेश में स्थित सैन्य छावनी महू में हुआ था। ये एक मराठी परिवार था। वह रामजी मालोजी यानी पिताजी इनके ब्रिटिश सेना में सूबेदार थे और ये भीमाबाई इनकी माँ का नाम था कि चौदहवीं संतान थे। भीमराव अंबेडकर हिंदू महार जाति से संबंध रखते थे, जो उस समय अछूत जाति के के रूप में आती थे। इसी कारण इन्हें सामाजिक और आर्थिक रूप से भेदभाव का सामना भी करना पड़ा। बचपन से ही भीमराव गौतम बुद्ध की शिक्षा से प्रभावित थे। चलिए, एक कहानी है। कहा जाता है कि ये अनुसूचित जाति से अपने क्षेत्र में चौथी कक्षा पास करने वाले पहले व्यक्ति थे और जब उन्होंने चौथी कक्षा पास किया तो इसको पूरे समाज ने, इनके समाज ने एक उत्सव के रूप में मनाया था और सभी लोगों के मुख में एक ही बात थी कि इतना पढ़ा लिखा कोई नहीं है। पहली बार किसी ने इस समाज से चौथी कक्षा पास की थी, तब देखिए उत्सव मनाया गया। और जब ये लंदन और अमेरिका से पढ़ के आए तो भारत में कोई इतना पढ़ा लिखा नहीं था, लेकिन भारत में यह उत्सव नहीं मनाया गया। भारत में यह उत्सव नहीं मनाया गया था।
तो कितनी इंपॉर्टेंट बात है। चलिए अच्छा, तो भारत में इसका उत्सव है, ये भारत के सबसे शिक्षित व्यक्ति थे। एक कहावत और है कि ये मुंबई आ गए थे, इनके विषय में बहुत संघर्ष भी इनको झेलना पड़ा। मुंबई आने के पश्चात जब ये मुंबई आ गए, इसके बाद इनको वहाँ पर कोई कमरा नहीं मिल रहा था, बड़ी मुश्किल से ही इन्हें कमरा मिला। तो ये भेदभाव हमेशा इन्हें झेलना पड़ा। ये पहले व्यक्ति थे जो भारत के सबसे शिक्षित व्यक्ति रहे और इन्होंने एक जो काम किया, जो ये विश्व के प्रेरणा माने जाते हैं, महानायक माने जाते हैं, संविधान निर्माता माने जाते हैं। जो सबसे अच्छी बात है मुझे कि इन्होंने अपनी, चाहते तो अपनी जाति छिपा सकते थे, पर इन्होंने अपनी जाति नहीं छिपाई, जो इस समाज के लिए गौरव की बात है, जिससे लोगों को प्रेरणा मिलती है कि कोई भी व्यक्ति पढ़ सकता है। और जिनकी यह कथन है कि शिक्षा शेरनी का दूध है, जो पिएगा उसे ज़रूर दहाड़ेगा, ये ज़रूर दिखाई देता है। चलिए तो इनके विषय में थोड़ा सा देख लेते हैं। ये गौतम बुद्ध की शिक्षा से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे और अंत में यही कारण था कि इन्होंने बौद्ध धर्म को अपना लिया था। देखिए, अनुसूचित जाति से संबंधित होने के कारण सामाजिक प्रतिरोध का सामना करना पड़ता था। स्कूली पढ़ाई में सक्षम होने के बावजूद भीमराव को अस्पृश्यता के कारण कई समस्याओं का सामना भी करना पड़ा था। इनका उपनाम सकपाल था। बाद में इनके गांव का नाम जो था आंबड़वे गांव था, बाद में उसी के नाम पर इनका नाम अंबेडकर हो गया। ये इनकी उस समय की एजुकेशन करते थे तब की ये स्टूडेंट के रूप की एक फ़ोटो है भीमराव अंबेडकर जी की। चलिए, अठारह सौ सत्तानवे में भीमराव अपने परिवार के साथ मुंबई चले गए। वहाँ एल्फिस्टन हाई स्कूल से प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त की। वहाँ भी वो एकमात्र ऐसे छात्र थे, अस्पृश्य छात्र थे, मतलब निम्न जाति से। 1906 में जब वह 15 वर्ष के थे तब उनका विवाह 9 वर्ष की लड़की रमाबाई से हो गया था। 1907 में इन्होंने मैट्रिक पास की। ऐसा करने वाले वो बॉम्बे विश्वविद्यालय के पहले अस्पृश्य छात्र भी रहे। ये आप जो देख रहे हैं ये गायकवाड़, सयाजी गायकवाड़ यानी बड़ौदा के गायकवाड़ का विद्यालय है। उन्होंने 1913 में इन्हें स्कॉलरशिप के माध्यम से स्नातक करने के लिए कोलंबिया विश्वविद्यालय भेजा था। उस समय इन्हें सात सौ पचपन रुपये प्रति माह की स्कॉलरशिप बड़ौदा राज्य द्वारा दी गई थी, जिसके चलते वह 22 वर्ष की उम्र में संयुक्त राज्य अमेरिका चले गए। ये गायकवाड़ जी हैं जो बड़ौदा के राजा हुआ करते थे, जिन्होंने इन्हें सात सौ पचपन रुपये प्रति माह की छात्रवृत्ति पर कोलंबिया विश्वविद्यालय में स्नातकोत्तर करने के लिए भेजा था। गड़बड़ कर रहा है कुछ फोन, चलिए इसको आप ध्यान ना दीजिए, आप केवल अपने अपनी मतलब की चीज़ों पर ही ध्यान दीजिए। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग।
चलिए, तो भीमराव अंबेडकर ये गायकवाड़ जी थे। भीमराव अंबेडकर जॉन लेवी के लोकतंत्र निर्माण काम से बहुत प्रभावित थे। ये जॉन लेवी जो लोकतंत्र के निर्माणकर्ता थे उससे बहुत प्रभावित थे। ये उनकी एक इमेज ली गई है। चलिए, 9 मई को उन्होंने मानव विज्ञानी अलेक्जेंडर गोल्डन वेजर द्वारा आयोजित एक सेमिनार में भारत में जाति प्रणालियाँ, उत्पत्ति और विकास पर एक लेख प्रस्तुत किया था, जो उनका पहला प्रकाशित कार्य था। ये रहा लेटर वो एनिलेशन ऑफ कास्ट जो उन्होंने प्रस्तुत किया था, इससे काफ़ी प्रसिद्धि भी मिली। 1916 में भीमराव अंबेडकर लंदन चले गए। वहाँ पर इन्होंने बैरिस्टर कोर्स लिया। इसके बाद लंदन स्कूल से इकोनॉमिक्स में दाखिला लिया। फिर अर्थशास्त्र की डॉक्टर थीसिस पर भी इन्होंने काम किया था। ये उस समय की वहाँ की एक फ़ोटो है जिसमें भीमराव अंबेडकर जी को दिखाया गया है। देख लीजिए आप, ये यहाँ पर है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, जून 1907 में वह अपना अध्ययन अस्थायी रूप से बीच में ही छोड़कर भारत आ गए। इसके बाद बड़ौदा राज्य के सेना सचिव के रूप में भी कार्य किया, लेकिन वहाँ पर भी उन्हें भेदभाव का सामना करना पड़ा। अंत में उन्होंने नौकरी छोड़ दी और निजी ट्यूटर और लेखाकार के रूप में काम करने लगे। 1918 में, में मुंबई चले गए। मुंबई में कॉमर्स एंड इकोनॉमिक्स राजनीतिक अर्थव्यवस्था के प्रोफेसर बने। वहाँ पर भी पानी को पीने को लेकर विरोध हुआ और वहाँ से भी इन्होंने नौकरी छोड़ दी। भारत सरकार अधिनियम 1919 को तैयार कर रही साइथ बरो समिति के समक्ष जब भीमराव अंबेडकर पहुँचे, तब इन्होंने दलितों तथा धार्मिक समुदायों के लिए पृथक निर्वाचन और आरक्षण देने की बात कही थी उस समय। वर्ष 1920 में उन्होंने मुंबई से साप्ताहिक समाचार पत्र मूक नायक का संपादन किया। ये बहुत बार पूछा भी गया है, इंपॉर्टेंट है, जिसमें रूढ़िवादी हिंदी राजनेताओं और जातीय भेदभाव से लड़ने के प्रति भारतीय राजनीतिक समुदाय की अनिच्छा और आलोचना किया करते थे। बॉम्बे हाई कोर्ट में कानून की प्रैक्टिस करते हुए उन्होंने अस्पृश्यों की शिक्षा को बढ़ावा दिया। उनका पहला संगठित प्रयास बहिष्कृत हित कारिणी सभा की स्थापना थी, जिसका उद्देश्य सा-, सामाजिक आर्थिक सुधार को बढ़ावा देना था। 1930 में भीमराव अंबेडकर ने काला राम मंदिर सत्याग्रह को शुरू किया, जिसमें लगभग 15,000 स्वयंसेवकों ने भाग लिया और अंत में उन्हें इसमें शामिल कर लिया गया था और गेट भी खोल दिया गया था दलितों के लिए, जो पहले बंद कर रखा था। 1932 में जब ब्रिटिशों ने अंबेडकर के साथ सहमति व्यक्त की और पृथक निर्वाचन देने की घोषणा की, तब गांधी जी ने इसका प्रबल विरोध किया। पुणे की यरवदा सेंट्रल जेल में गांधी जी ने आमरण अनशन शुरू कर दिया। 1936 में इसके बाद गांधी जी और अंबेडकर के बाद समझौता हो गया और अंबेडकर ने इस मांग को अस्वीकार कर लिया था, कहा पृथक निर्वाचन नहीं, इसी में हम बात करेंगे, जिसको हम लोग दिल्ली समझौता या पूना पैक्ट के नाम से जानते हैं। वर्ष 1936 में भीमराव अंबेडकर ने स्वतंत्र लेबर पार्टी की स्थापना की, जिसने 1937 के केंद्रीय चुनाव में 15 सीटें भी जीती थी। 1941 से 45 तक बहुत सी विवादित पुस्तकें भी लिखी, जिनमें थॉट्स ऑन पाकिस्तान था, जिसमें वह मुस्लिम लीग के मुसलमानों के लिए अलग देश पाकिस्तान की मांग की आलोचना करते थे। इस्लाम और दक्षिण एशिया की रीतियों के भी वो बड़े आलोचक थे, बहुत आलोचना करते थे। उन्होंने भारत विभाजन का तो पक्ष लिया, परंतु मुस्लिमों में व्याप्त बाल विवाह की प्रथा और महिलाओं के साथ होने वाले दुर्व्यवहार की घोर निंदा की। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत की स्वतंत्रता के बाद कांग्रेस के नेतृत्व वाली सरकार जब अस्तित्व में आई, तब उन्होंने भीमराव अंबेडकर को देश के पहले कानून मंत्री के रूप में सेवा देने के लिए आमंत्रित किया। देख लीजिए आप, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, भीमराव अंबेडकर जी, जवाहरलाल नेहरू। ये चित्र है उसी समय का जब संविधान उसके बाद अंबेडकर के द्वारा तैयार किए गए संविधान में व्यक्तिगत नागरिक स्वतंत्रता की संवैधानिक गारंटी और सुरक्षा प्रदान की गई, जिसमें धर्म की आज़ादी, अस्पृश्यता को खत्म करना, भेदभाव के सभी रूपों का उल्लंघन करना शामिल था। महिलाओं के लिए व्यापक आर्थिक और सामाजिक अधिकारों के लिए भी तर्क दिया। अनुसूचित जातियों एससी, अनुसूचित जनजातियों एसटी और पिछड़ा वर्ग के सदस्यों के लिए सेवाओं, स्कूल, शिक्षा, कॉलेज में नौकरियों के आरक्षण की व्यवस्था शुरू करने के लिए असेंबली का समर्थन जीता, जो एक सकारात्मक कार्रवाई थी। भीमराव अंबेडकर के दूसरे स्रोत ग्रंथ ब्रिटिश भारत में प्रांतीय वित्त का विकास, जिसमें देश में वित्त आयोग की स्थापना हुई थी। अर्थशास्त्र पर तीन पुस्तकें लिखी इन्होंने, administration and finance of the East India Company, the evolution of provincial finance in British India, the problem of the rupee, its origin and its solution. वर्ष 1950 में अंबेडकर बौद्ध धर्म के प्रति आकर्षित हुए। बौद्ध भिक्षुओं के सम्मेलन को भाग लेने के लिए श्रीलंका गए। 14 अक्टूबर पंद्रह सौ उन्नीस सौ छप्पन को नागपुर शहर में ये अपने समर्थकों के साथ और अपनी पत्नी सविता के साथ बौद्ध भिक्षु महास्थविर चंद्रमणि के द्वारा पारंपरिक तरीके से त्रिरत्न और पंचशील को अपनाते हुए बौद्ध धर्म को ग्रहण कर लिया। ये धर्म ग्रहण करने के पश्चात की उनकी फोटो है। हर साल 20 लाख से अधिक लोग उनकी जयंती यानी 14 अप्रैल को महापरिनिर्वाण यानी पुण्यतिथि 6 दिसंबर को धर्मचक्र प्रवर्तन दिवस चैत्य भूमि मुंबई में इकट्ठा होते हैं। भीम जन्मभूमि भी इसे कहा जाता है। उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए प्रत्येक वर्ष इकट्ठा होते हैं।
उनके अनुयायी उन्हें सम्मान में बाबा साहब कहते हैं, जिसे मराठी में पिता साहब भी होता है। उन्हें भारतीय, क्योंकि लाखों भारतीय उन्हें महान मुक्तिदाता के रूप में भी मानते हैं। बाबा साहब को सम्मान देते हुए कई सार्वजनिक संस्थानों और 11 महाविश्वविद्यालयों तथा विश्वविद्यालयों के नाम उनके ऊपर रखे गए हैं, जैसे अंबेडकर विश्वविद्यालय, अंतर्राष्ट्रीय विमानन क्षेत्र विश्वविद्यालय, प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, जालंधर अंबेडकर विश्वविद्यालय दिल्ली, है ना। इसी तरह अंबेडकर यूनिवर्सिटी आगरा। तो ये कुछ चीज़ें हैं। भीमराव को हिस्ट्री टीवी 18 और सी एन आई बी एन द्वारा वर्ष 2000 आयोजित एक चुनाव में द ग्रेटेस्ट इंडियन महानतम भारतीय में सर्वाधिक मत भी प्राप्त हुए थे, जिसमें लगभग दो करोड़ लोगों ने मत डाले थे। इसके आधार पर उन्हें सबसे लोकप्रिय भारतीय व्यक्ति भी माने जाना लगा। 125वीं जयंती संयुक्त राष्ट्र संघ ने मनाई थी, तब उन्हें विश्व का प्रणेता उन्होंने घोषित किया था। वर्तमान की जयंती उनकी 130वीं जयंती है। चलिए, वर्ष 2000 में फिल्म निर्देशक जब्बार पटेल ने बाबा साहेब के जीवन चरित्र को प्रदर्शित करते हुए एक फिल्म बनाई, जिसका शीर्षक डाडा डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर था। ये फिल्म थी। 14 अप्रैल 2015 को गूगल ने उनके होम पेज पर डूडल बनाया। यह doodle Bharat, Argentina, Chile, Ireland, Peru, Poland, Sweden और यूनाइटेड किंगडम में भी दिखाया गया था। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद। आप इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, इनकी जीवन कथा भी पढ़ सकते हैं। इनके जीवन कथा से पढ़ने से शिक्षा मिलती है कि व्यक्ति जितना संघर्ष करता है उसमें उतना ही निखार आता है। यह भारत के सबसे शिक्षित महानतम संविधान व्यक्ति रहे। प्रमुख रूप से इन्होंने दलितों के लिए और उससे भी अधिक महिलाओं के अधिकारों के लिए जो कार्य किया है उसके लिए सदैव नमनीय है। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।